सौ में सत्तर आदमी फिल हाल जब नासाद है दिल पे रखकर हाथ कहिए देश क्या आजाद है देश तो आजाद हो गया लेकिन हमें ये नहीं लगता है कि इस देश का नागरी आजाद हुए है कहने के लिए हमारा भारत आजाद है लेकिन हम महिना है आज भी घुलाम है अब भी भी हमारे साथ हो आजादी आजादी नहीं है हर बंधने है परदा पिर्था शिक्षा इन में आही खुल कर आजादी नहीं मिली एक खुला आस्मा और एक परिंदे जैसी जिन्दगी ही मेरे लिए आजादी का माइने रखता है भारत में आजादी मिलने की कारण में स्वेतंत्रे रूप शी अपना सिक्षा ग्रहन कर रही ह इससे हमारा समाजी को इकास संभा हो पाया है 65 बरस बाद भी हममानसिक, राजनितिक एवं आर्थिक रूप से आज भी गुलाम है आज स्थिये बने हुए है कि देश बिगास कर रहा है पर मुड़ को गाओं के स्थिये हैं बत्तर से बत्तर होते जा रही है हिंदुस्तान की आजादी देखकर ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान आजाद सिर्फ यहां के नेताओं के लिए हुआ है आम जनता के लिए यहां कुछ भी नहीं है जैसे ही हो रहा है उसे बरस्टाचार अथिक जाता होते ही चले जा रहा है आज भी हम रूढ़ी वादी समाजी व्यस्ता एवन कई समाजिक ताना बाना के जनजीरों में जगड़े हुए है आज भी हमारे समाज में भरस्टाचार, लूटपार्ट, बलातकार, चोरी डकायती जैसे अनेक कुरीतियां मौजुद है असिक्षा दरिदर्ता भस्टाचारी जातिवाद, क्या ऐसी ही आजादी की कलपना किये थी हमारे पूरवज। इस देश के अंदर जितने भी नागरिक रहते हैं उसको उसका अधिकार मुल्भु स्विधाएं और समानता का अधिकार मिलना चाहिए जो आज नहीं मिल पा रहे हैं आजादी केवल स्विधान तक सिमट गई है ये विवार में लागू नहीं है अपने कठन और अपने वीचारों को प्रकट कर सकूं और अपने नियम अनुसर स्वतंद हो के जी सकूं यही मेरे लिए आजादी है मुझे आजादी मिलने से मैं अपना विचार कहीं भी अभिव्यक्त कर सकती हूँ आजादी मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, मैं समाज से आजाद हूँ, परिवार से आजाद हूँ और खुल कर काम कर रही हूँ यहाँ पर छुआ चीत और भेदभाव के कारण हमारा समाज कहां आजाद दिखाई देगा आजाद होने का मतलब है कि इनसान एक समान हो, चाहे वो छोटा हो, चाहे वो बड़ा हो, चाहे बच्चा हो कोठियों से मुल्क की उँचाई आमत मा पिये असली हिंदुस्तान तो फुट पात पर आबाद है असली हिंदुस्तान तो फुट पात पर आबाद है